नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका Bhadra IAS Academy में। आज का डेट है 4th of August 2022 and daily के Current Affairs के हमारे सोर्सेज होने वाले हैं Assam Tribune and other national dailies को भी हम लोग यहाँ पे फोकस करेंगे। इस पूरे जो लेसन होने वाला है उसका pdf मैं नीचे डिस्क्रिप्शन सेशन में लिंक अप कर दूंगा, आप वहाँ से डाउनलोड भी इसको डायरेक्टली कर सकते हैं। चलिए सबसे पहला यहाँ पे न्यूज़ देख लेते हैं असम ट्रिब्यून का। अगर असम ट्रिब्यून अगर न्यूज़पेपर देख लीजिएगा, एज सच उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं न्यूज़ था, बट एक जो मुझे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगा वह था regarding Brahmaputra river front development project को रिलेटेड। नाउ अब देखो, अगर आप Guwahati सिटी देख लोगे, राइट, ये ब्रह्मपुत्र के साइड से गुजरती है, राइट। नाउ आप खुद सोच के देखो दैट ब्रह्मपुत्र के थ्रू हम लोग कितने ज़्यादा इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ असम गवर्नमेंट करती है, बहुत ज़्यादा नेग्लिजिबल, राइट। इसका पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है करने का, बट वो अभी सरकार नहीं कर पा रही है। तो इसीलिए ये Brahmaputra river front development project चालू किया गया है, जिसके तहत मेक श्योर किया जाएगा that river front के जो रीजन्स है ना उसको प्रॉपरली डेवलप किया जा सके। जैसे मुंबई में अगर आप चले जाइएगा, राइट, तो वहाँ पे प्रॉपर जो ओशंस अरेबियन सी है ना उसको टच करता हुआ प्रॉपर डेवलपमेंटल, मतलब वहाँ पे लोग चल सकते हैं, राइट, वहाँ पे गाड़ी घोड़ा नहीं चलेगा, साइकिल्स चलेगा, पैदल चलेंगे लोग, ठीक है। तो प्रॉपर डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ वहाँ पे की गई है। तो वैसे ही डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ ब्रह्मपुत्र में भी की जाने की बात की जा रही है। इसीलिए इसीलिए ब्रह्मपुत्र में topographical as well as bathymetric surveys carry out किए गए। नाउ अगर आपके पेपर में बैथीमेट्री ये वर्ड आ जाए ना, आधा बच्चों से तो ज़्यादा लोग डर जाएंगे। नाउ ये लोग वही लोग डरेंगे जिन्होंने ज्योग्राफी का ओशनोग्राफी चैप्टर नहीं किया होगा, ठीक है, पहली बात तो। एनीवेज, बट इन जनरल आप सबों के लिए मैं ये नॉलेज देना चाहता हूं that actually में टोपोग्राफी होता क्या है, बैथीमेट्री होता क्या है। देखो, टोपोग्राफी की जब भी मैं बात करूं तो हम लोग लैंड के ऊपर वाला पोर्शन का मैपिंग को हम लोग टोपोग्राफी कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये वाला रीजन आपको दिख रहा है, ये वाला हिली रीजन है, है ना, ये वाला वैली रीजन है, ये वाला हिली रीजन है, ठीक है, ये वाला प्लेटो रीजन है, समझ रहे हो बात, ये वाला देख रहे हो प्लेटो रीजन है, है ना। तो देख रहे हो मतलब कौन सा रीजन प्लेन रीजन है, कौन सा रीजन वैली रीजन है, कौन सा रीजन हिली रीजन है, कौन सा रीजन प्लेट्यू रीजन है, उन सब का जो मैपिंग होता है ना, इस टाइप के मैपिंग को हम लोग कहते हैं topographical mapping, which is done over the land surface region. But वहीं पर रिवर्स या फिर ओशंस के भीतर के लैंड को जब भी हम लोग मैपिंग करते हैं ना, उसको हम लोग कहते हैं बैथीमेट्रिक मैपिंग। और अभी जो सर्वेज कैरी आउट किए गए ये बैथीमेट्रिक सर्वेज है। Now topographical surveys as well as bathymetric surveys, इन दोनों का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होने वाला है। आप खुद सोचिए ना, कोई भी अगर डेवलपमेंटल एक्टिविटीज किया जाएगा ना, ब्रह्मपुत्र के रिवर के बैंक के अलोंग किया जा रहा है, तो अगेन ये बहुत ही ज्यादा सेंसिटिव इशू है इकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, समझ रहे हो बात? तो इसीलिए इस टाइप के सर्वेज किए जा रहे हैं। यही नहीं, बैथीमेट्रिक सर्वेज क्यों किए जा रहे हैं? आप सोचो यहाँ पे अगर जेटीज चलाए जाएंगे, सोचो ब्रह्मपुत्र में जेट, जेट्स नहीं होते हैं वो जो धूम मचाले धूम मचाले धूम में जो आपका जाकर ऋतिक रोशन जो चलाता है, है ना? कभी अगर गोवा गए होंगे तो ये सब स्पोर्टिंग एक्टिविटीज लोग करते हैं वहां पर, ठीक है, जहाँ पे एक गाड़ी मतलब काइंड ऑफ you know गाड़ी रहता है जो क्या नदी या फिर सागर के ऊपर चलता है, उसको जेटीज कहते हैं, समझ रहे हो? तो अगर आप उन जेटीज को भी चलाना है तो प्रॉपरली इसका मैपिंग का अगर हमारे पास डेटा रहेगा तो सरकार अलाउ कर सकती है दैट हाँ इस रीजन से इस रीजन के बीच में ही आप जेटीज चला सकते हो, राइट? ज्यादा डीपली या फिर ज्यादा कोस्टल रीजन में आप नहीं जा सकते हो, समझ रहे हो बात? तो ये सब चीजों के लिए ये सब किया जा रहा है। एनीवेज आगे बढ़ते हैं। कल हम लोग दोस्तों डिस्कस कर रहे थे तो कुछ लोगों ने इसको डिमांड किया था that sir mines and minerals development regulation act 1957 को थोड़ा समझा दीजिएगा। तो उसी को देखते हुए दोस्तों हम लोग ये इसको समझा रहे हैं। देखो इस mines and mineral development act जो है ना, ये रेगुलेट करती है हमारे देश में जितने भी सारे माइंस है, है ना, या फिर मिनरल्स को जो हम लोग एक्सट्रैक्ट करते हैं ना, उसको रेगुलेट कैसे किया जाए, तो उसके लिए यह एक्ट बना हुआ है, जिसके तहत गवर्नमेंट ने प्रपोज किया है a new framework for regulating e waste in India. Now G S three के पर सॉरी सॉरी ई वेस्ट ये तो कल वाला पार्ट है, माफ कीजिएगा, ये तो एडिट करना ही भूल गया। एनीवेज चलिए आ, हम लोग जो है ना डिस्कस करते हैं सिर्फ mines and minerals developmental act, ठीक है, जिसको G S three economy perspective से आप रिलेट कर सकते हैं। नाउ माइंस एंड मिनरल्स में जो इस एक्ट है ना, इसमें डिफरेंट मिनरल्स को कैटेगराइज किया गया इनटू दो कैटेगरी। एक तो है मेजर मिनरल और दूसरा है माइनर मिनरल। चलो मेजर मिनरल देखते हैं। देखो मेजर मिनरल में क्या है ना, एगेट, एस्बेस्टॉस, बॉक्साइट, बैरेट्स, उसके बाद cadmium, calcite, china clay, coal, तो ये सब खुद से देख लो, ठीक है, क्या क्या है इसमें, टंगस्टन, फॉस्फेट, ठीक है। माइनर मिनरल्स में क्या है, stone, gravel, ordinary clay, ordinary sand and other minerals जो क्या सेंट्रल गवर्नमेंट नोटिफिकेशन के द्वारा ला सकती है समय के साथ साथ, समझ रहे हो बात। नाउ मेजर मिनरल का कैटेगराइजेशन, माइनर मिनरल का कैटेगराइजेशन अलग अलग यहां पर है। नाउ सवाल होता है दैट इस एक्ट के तहत मिनरल्स को रेगुलेट का प्रोविजन कैसा है। तो देखो मिनरल का ओनरशिप अगर देखें तो वो स्टेट गवर्नमेंट के पास रहता है, इसीलिए तो हम लोगों ने कल बोला था ना, दैट कल वाले आर्टिकल में जो डिस्कस कर रहे थे दैट केरला गवर्नमेंट क्यों इसको अपोज कर रही है, समझ रहे हो। तो एनीवेज क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट का ओनरशिप होता है ऑफ एनी मिनरल जो क्या स्टेट के बाउंड्रीज के भीतर में मिले, राइट। और डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशंस को बनाया गया था इस एक्ट के अंदर। ये एक स्टैचुरी बॉडी है, राइट, जो क्या ऑफ कोर्स अपना लीगल स्टेटस डिराइव करती है from this act, that is mines and minerals development and regulation act of 1957। Objective अगर देख लीजिएगा डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशन का, वो यह है to work with the for the interest of the benefit of the persons and areas affected mining related operations. मतलब अगर सोचो एक पर्टिकुलर रीजन में माइनिंग हो रहा है, है ना, और वहां पे आपका घर भी है, तो ऑफकोर्स इनडायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली आप इम्पैक्ट तो होइएगा। तो आपको जो इम्पैक्ट हो रहा है तो वो ये कंपनी वाली तो आपको पैसा नहीं दे रहे हैं ना, बट कंपनी वाले क्या कर रहे हैं, गवर्नमेंट को पैसा दे रहे हैं, या फिर हम बोल सकते हैं डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशन को पैसा दे रहे हैं। डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशन वो फिर अल्टीमेटली आपके डेवलपमेंट के लिए वो पैसा खर्चा कर रही है। समझ रहे हो बात? तो ये चीज है। सेंट्रल गवर्नमेंट का भी ओनरशिप होता है मिनरल्स में, बट वो किस टाइप के मिनरल्स होते हैं? वो वैसे मिनरल्स होते हैं जो कि हमारे एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में मिलते हैं। That is, इस कोस्टल लाइन से अगर 200, uh, नॉटिकल माइल्स दूर के बीच में अगर मिले ना, तो this region is called exclusive economic zone. समझ रहे हो? तो इस रीजन में अगर कोई मिनरल मिले then उसका रेगुलेशन बेसिकली, uh, आएगा अंडर द सेंट्रल गवर्नमेंट। यह क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं। आप granting mineral concessions. Now state government अगर चाहे तो वो ग्रांट कर सकते हैं मिनरल कंसेशंस हर एक मिनरल के लिए जो क्या उनके बाउंड्रीज में लोकेटेड है under the provisions of this act. दो एक्ट है बेसिकली, चलो इतना तो हमें देखना नहीं पड़ेगा, बट हाँ हाउएवर ये जरूर हम लोग देख लीजिएगा दैट वैसे मिनरल्स जो कि mines and minerals development regulation act 1957 के फर्स्ट शेड्यूल में मेंशन है ना, उनको लेकिन अप्रूवल चाहिए सेंट्रल गवर्नमेंट का। In fact schedule 1 contains minerals जैसे coal, lignite, rare earth material जैसे जो क्या यूरेनियम और थोरियम को भी कंटेन करती है, तो उसको भी आ, ये प्रोविजंस है बेसिकली, ठीक है। 2020 में एक क्वेश्चन आया था UPSC सिविल सर्विसेज में, चार मिनरल दे दिए गए, आपको बतलाया गया दैट इनमें से कौन सा ऑफिशियली डेजिग्नेट किया गया है एज अ मेजर मिनरल, वो आपको बतलाना है, ठीक है। तो देखो ऑप्शन देखो, 1 and 2 only, 4 only, 1 and 3 only, 2 3 4। अब आप खुद सोचो, आप क्या दिमाग लगा रहे हो, किस किस को पता होगा ये सब? किसी को नहीं पता होगा, ये मैं गारंटी दे सकता हूं। जो जो एग्जाम दे रहे थे ना, किन्हीं को भी नहीं पता हुआ होगा। नाउ UPSC में तो एक ट्रिक है जो क्या काम करती है। यूजुअली मैंने देखा है, मैंने बहुत ज़्यादा एक्सॉस्टिवली UPSC को क्वेश्चन को मैंने सर्वे किया है, तो उससे मुझे पता चला दैट कभी भी इस टाइप के क्वेश्चंस अगर आए तो मैं पहले ये डिस्क्लेमर देना चाहता हूं दैट हाँ, मैं अगर रहूं आपके जगह तो मैं उस टाइप का you know ट्रिक अपनाऊंगा। मुझे आपके बारे में बिल्कुल नहीं पता है दैट आप उस टाइप का ट्रिक अपनाओगे क्या नहीं, है ना। तो ये सिर्फ मैं ही अप-, मतलब मैं ये बोलना चाह रहा हूँ दैट ऐसा मत है दैट हाँ मैं बोल रहा हूँ तो आप आंख बंद करके सब, अ, you know question में इस टाइप का ट्रिक अपनाते रहो, है ना। क्योंकि उस टाइप के क्वेश्चन आपको तो भले ही लगेगा दैट हाँ शायद किसी को नहीं आता है या फिर out of the box question पूछ लिया है, क्योंकि शायद आपने वो वाला कॉन्सेप्ट पढ़ा नहीं होगा, बट जो जो एक्चुअली पढ़ता है ना तो उन लोग को पता हुआ रहता है दैट हाँ कौन सा, अ, एक्चुअली टॉपिक न्यूज़ में था, कौन सा टॉपिक न्यूज़ में नहीं था, समझ रहे हो बात। तो इसीलिए सब क्वेश्चन में इस टाइप के ट्रिक मत अपनाना। ना मैं ये क्या ट्रिक बताना चाहता हूँ दैट इस टाइप के कभी भी अगर क्वेश्चन आए ना, जो अगर आपने अच्छे से पढ़ाई लिखाई किया है सिविल सर्विसेज के लिए, उसके बाद भी आपको दिखे दैट अरे भाई ये कहाँ से क्वेश्चन पूछ लिया, तो आप समझ जाओ दैट हाँ शायद वो वाला क्वेश्चन किसी को नहीं आता होगा। नाउ कब जब किसी को नहीं आता है तब किस टाइप के ऑप्शन को ट्रिक लगाना होता है, यूजुअली that या तो ऑल ऑफ the above या तो जो म-, जहां पर मैक्सिमम ऑप्शंस दिए हुए हैं, ठीक है, तो this usually becomes the correct answers, जो कि यहां पर भी है, राइट। तो, अ, ये एक ट्रिक है, बट अगेन मैं बार बार डिस्क्लेमर यूज कर रहा हूं दैट नहीं भी आप यूज कर सकते, आप अपना खुद का ट्रिक भी इस्तेमाल कर सकते हो। एनीवेज आगे बढ़ते हैं। एक्सरसाइज पिच ब्लैक के रिलेटेड ऑस्ट्रेलिया के द्वारा एक एयर कॉम्बैट एक्सरसाइज कंडक्ट किया जा रहा है जिसमें इंडियन एयरफोर्स भी पार्टिसिपेट करेगी। यह एक बाइनियल एक्सरसाइज है, हर दो साल में कंडक्ट किया जाता है, जिसमें ऑस्ट्रेलिया सत्रह कंट्रीज के फोर्सेस को बुलाती है। नाउ एक तो यह एक्सरसाइज हो गया जो कि इंडिया और ऑस्ट्रेलिया करती है, एक्सरसाइज पिच ब्लैक। और क्या डिफरेंट अदर एक्सरसाइज भी करती है? जी हाँ, ऑसिंडेक्स, ये बायलैटरल नेवी एक्सरसाइज है। वैसे ही मालाबार एक्सरसाइज, ये इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, यूएस और जापान मिलकर करती है ये मालाबार एक्सरसाइज, समझ रहे हो। तो आपको पता होना चाहिए दैट हाँ इंडिया ऑस्ट्रेलिया के साथ कौन-कौन से you know exercises conduct करती है। एनीवेज आगे बढ़ते हैं। नगर वन योजना। ना पहले तो सवाल होता है दैट ये न्यूज में क्यों था, क्योंकि इस योजना को पार्लियामेंट में डिस्कस किया गया था और प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से आप इसको, इसके प्रोविजंस को बेसिकली दिमाग में रख सकते हैं। एनीवेज इस, आ, नाम से क्या पता चल रहा है, देखो तो नगर मतलब सिटी, वन योजना मतलब सिटी में जंगल बनाना का योजना। <laughs> मतलब देखो आप ना पहले रिलेट करने की कोशिश करो दैट हाँ चलो नगर मतलब बड़े सिटीज, उसमें वन मतलब एटलीस्ट जंगल तो नहीं बनाऊंगा बट हाँ चलो एफॉरेस्टेशन करने का योजना शायद होगा, ठीक है। तो जी हाँ, इसका एम देख लेते हैं, to create 400 urban forests and 200 nagar vatikas. Vatikas मतलब गार्डन्स है ना, यहाँ पे अर्बन फॉरेस्ट मतलब गार्डन काइंड ऑफ चीज ही है, ठीक है। अब जंगल तो नहीं बना देना है ना, ठीक है। In at least 20 hectares of the land in urban areas in the next 5 years.
समझ रहे हो बात ना? इसको लॉन्च किया गया था 2020 को, याद रहेगा। One will be maintained by किसके द्वारा, सेंट्रल या स्टेट? स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा। और फंडिंग जो मिलेगी ना इस योजना को, वो कैंपा फंड के अंदर, that is compensatory afforestation fund act 2016 के अंदर जो भी पैसे आते हैं वो चीज़ यहाँ पे दिया जाएगा। Ministry of state of environment forest and climate change, अ, इसको रेगुलेट करेगी। इनफैक्ट महाराष्ट्र में एक जगह है, आप इसको एज अ केस स्टडी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, एज एग्जाम्पल भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वारजे अर्बन फॉरेस्ट पुणे, ठीक है। इसको कंसिडर किया गया as a role model for the scheme. कौन सा स्कीम? ऑफ कोर्स <laughs> वन, अ, नगर वन योजना, नगर वन योजना मतलब अर्बन फॉरेस्ट्री हम इसको बिल्कुल बोल सकते हैं। नाउ इसका फ़ायदा क्या आता है? अब अर्बन रीजन आपको पता है दैट कितना ज़्यादा एल्बिडो होता है, राइट? तो एल्बिडो के कारण मतलब, अ, कितना कम एल्बिडो मैं बोलूँगा, क्योंकि कंक्रीट के जो रीजन्स है ना वो ज़्यादा होते हैं, ठीक है। तो इसीलिए वो रीजन ऑलमोस्ट गर्म होता है। अब अगर वहाँ पे पेड़ पौधे लगाओगे तो पेड़ पौधे क्या करते हैं? ट्रांसपीरेशन। ट्रांसपीरेशन के कारण क्या हो सकता है? ऑफ कोर्स ठंडी फैल सकती है। ठंडी मतलब क्या, ऑलमोस्ट एक थोड़ा मिटिगेट ज़रूर हो सकता है वो गर्मी वाला इम्पैक्ट, है ना। It regulates the water flow and improves water quality. ये सब आप लोगों ने ज्योग्राफी में ही पढ़ा होगा क्लास में। अगर नहीं पढ़ा होगा तो मैं बार बार बतला देता चाहता, चाहता हूँ दैट आप अगर Bhadra IAS Academy में ज्वाइन करना चाहते हैं तो any time you can call on to these numbers. यहाँ पे आपको इंडिया के बेस्ट बेस्ट फैकल्टीज आपको प्रॉपरली गाइड करेंगे, one to one guidance make sure किया जाएगा, दिया जाएगा। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो, राइट, तो इससे बिल्कुल शर्माइएगा नहीं, कभी भी आइए, है ना, आप या फिर डायरेक्टली इन नंबर्स पे ही कांटेक्ट कर लीजिएगा ना, आपको ऑटोमेटिकली सब कुछ, अ, इन्फॉर्मेशंस मिल जाएगा, ठीक है। एनीवेज, तो अर्बन फॉरेस्ट्री का ये तो फ़ायदा होता ही है, बट साथ ही साथ ये अर्बन पॉल्यूटेंट्स को भी फिल्टर करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। यही नहीं, अगेन ये सब अगर चीज़ें हो रही है तो क्या हम बोल सकते हैं on a larger angle climate change को भी मिटिगेट कर रही है? एब्सोल्युटली। फिजिकल मेंटल हेल्थ भी इंप्रूव होगा, क्योंकि अब सोचो ना, आप पेड़ पौधे देख ही नहीं रहे हो, बट वहाँ आप अचानक से आप देख रहे हो दैट हाँ चलो, मतलब ऑफिस में जा रहे हो तो आजू बाजू you know पेड़ पौधे लगे हुए हैं, तो अच्छा लगता है ना, एक ग्रीनरी चीज़ें देखना अच्छा लगता है। अच्छा, ग्रीन चीज़ें देखना माइंड को क्यों सेटिस्फाई करता है पता है? इसके रिलेटेड मैं ना आपको थोड़ा साइंस में ले जा रहा हूँ, थोड़ा साइंटिफिक कॉन्सेप्ट भी डिस्कस कर दे रहा हूँ। आप कभी भी अगर हॉस्पिटल जाओगे वहाँ पे पर्दा कौन सा कलर का होता है बताओ तो? ग्रीन कलर का। पता है रीजन क्या होता है? और मैं अभी क्यों बोल रहा हूँ दैट हाँ आजू बाजू अगर आप ग्रीन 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 चीजें देखोगे तो आपका माइंड कूल होता है, आपका दिमाग ठंडा थोड़ा होता है, हमें अच्छा लगता है, वे फील गुड फैक्टर होता है। पता है क्यों? क्योंकि अब याद करो V I B G Y O R, VIBGYOR, पता है वी का क्या होता है, एनर्जी ज़्यादा होता है, वेवलेंथ कम होता है, है ना। रेड का अगेन अलग होता है, मतलब वेवलेंथ ज़्यादा होता है, एनर्जी कम होता है। तो ये देखो इसके बीच में वी आर है ना, I O B Y that is blue yellow के बीच में आता है ग्रीन, देख रहे हो। तो ऑलमोस्ट इसका energy as well as wavelength जो है ना ऑलमोस्ट मिडल में लाई करता है, समझ रहे हो। Now this is the reason जिसके कारण ऐसा हमें फील गुड फैक्टर होता है। एनीवेज और भी चीज़ें आप लिख सकते हैं, अ, अर्बन फॉरेस्ट्री के क्या क्या इम्पैक्ट्स होते हैं, है ना, तो ये सब देख लीजिए। एनीवेज नेक्स्ट देख लेते हैं वन हेल्थ। दोस्तों वैसे तो अगर देख लीजिएगा वन हेल्थ के ऊपर आर्टिकल ही था, बट हाँ मैं आपको मेन जिस्ट देना चाहता हूँ that one health है क्या। प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसको अगर एनालिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देख लीजिएगा तो हाँ मेंस पर्सपेक्टिव में भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे इसमें क्या बोला गया है, वन हेल्थ यह एक अप्रोच है जो क्या रिकॉग्नाइज करता है that health जो है ना लोगों का, यह क्लोजली कनेक्टेड है to the health of animals and our share environment. मतलब अगेन देखो ह्यूमन का हेल्थ है ना और एनिमल का हेल्थ, ये तो क्लोजली इन्वायरमेंट रिलेटेड है। आप आप बताओ तो ये कैसे है? रिसेंटली देखा था ना क्या हुआ था 2019 को, कोविड नाइनटीन कैसे फैला था, वो तो एक जूनोटिक डिजीज ही ना था। तो जूनो, अब देखो वही ना, अगर एनिमल का हेल्थ प्रॉपर रहता, उसमें वो वायरस नहीं होता, तो क्या ह्यूमन में वो ट्रांसफर होता? नहीं होता। तो देख रहे हो that human का हेल्थ डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली, you know animal के ऊपर निर्भर है, है ना, या, और दोनों का डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली इन्वायरमेंटल हेल्थ के ऊपर निर्भर है, ये तो हम लोग सबको ही को पता है, ठीक है। तो इसीलिए ये कॉन्सेप्ट है वन हेल्थ का, जिसमें बोला जाता है दैट इंसान का हेल्थ, एनिमल्स का हेल्थ और इन्वायरमेंटल हेल्थ, तीनों को हमें मद्देनजर देखते हुए हमें कोई भी पॉलिसीज इंप्लीमेंट करने चाहिए। क्यों? मेन रीजन इसका यह है दैट मतलब एनिमल के हेल्थ को क्यों फोकस किया जा रहा है, क्योंकि जूनोटिक डिजीजेस जो है उसके इंसिडेंस दुनिया भर में बढ़ रहे हैं। जी हाँ, मैं एक्चुअली मैं बोल रहा हूँ दुनिया, दुनिया भर में बढ़ रहा है। क्यों? क्योंकि देखो दो सन 2000 से 2010 के बीच में अगर आप टाइम पीरियड देखोगे तो आप क्लियरली देख पाओगे that zoonotic disease outbreak जो है ना ये बढ़े बढ़ते ही जा रहा है, around 9580। Dude can you imagine it, बहुत ज़्यादा होता है ये। इनफैक्ट हेल्थ पॉलिसीज भी जो है ना वो एज सच ऐसे पॉलिसीज हैं, कोई भी देश में अगर देखोगे वो ह्यूमन सेंट्रिक ज़्यादा पॉलिसीज बनते हैं। अब हम लोग आ जाते हैं रीजनल रूरल बैंक के रिलेटेड। Now government ने रिसेंटली रिव्यू किया था the financial and operational reforms for RRBs, इसीलिए यह न्यूज़ में भी था। It was RRB के बारे में अगर देख लें तो आरआरबी एक्ट 1976 के अंडर इसको फॉर्म किया गया है और इसको रिकमेंड किया गया था बाई नरसिम्हन वर्किंग ग्रुप।
for providing credit to the rural areas. मतलब रूरल एरियाज में जिससे लोगों को बैंकिंग फैसिलिटीज़ प्रॉपरली अवेलेबल हो, उसके कारण ये आरआरबीज बने थे। ओनरशिप जिसका अगर देख लीजिएगा तो सेंट्रल गवर्नमेंट का 50% का ओनरशिप है, स्टेट गवर्नमेंट का अराउंड 15% का ओनरशिप है, और एक कोई बैंक होती है जो कि स्पॉन्सर्ड बैंक होती है, उनका भी ओनरशिप होता है 35% का। तो टोटल अगर मिला के देख लीजिएगा 50, 15, 35, मतलब टोटल मिला के 100 हो गया। और इनका भी प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग का प्रावधान है, that is जैसे नॉर्मल, अ, कमर्शियल बैंक्स करते हैं ना, तो वैसे इनको भी प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग देना पड़ेगा ना। सवाल होता है दैट क्यों भाई, ये तो गरीब वाले रीजन में सर्व कर रहे हैं तो इनका प्रायोरिटी सेक्टर क्यों है? देखो पहले तो हमको समझना पड़ेगा दैट आरबीआई जो है ना रेगुलेट करती है दो काइंड ऑफ बैंक को, एक तो शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक है ना, शेड्यूल्ड बैंक मैं बोलूंगा, और एक अनशेड्यूल्ड बैंक। शेड्यूल्ड बैंक में शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक और शेड्यूल्ड कोऑपरेटिव बैंक्स होते हैं, राइट। अब शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक में भी public sector, private sector, foreign sector ये सब तो होते ही है, बट साथ ही साथ रीजनल रूरल बैंक्स भी होते हैं जिनको ये क्राइटेरियाज को मेंटेन करना पड़ता है। Now criterias की अगर बात करूं, किस टाइप के क्राइटेरियाज, ऑफ कोर्स जैसे मैंने बात किया ना अभी प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग, तो जी हाँ, priority sector lending regional rural banks को भी मेंटेन करनी पड़ेगी। बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज आ जाते हैं, पता है क्यों? क्योंकि ये रीजनल रूरल बैंक है ना, रीजन यूजुअली रूरल रीजन को सर्व कर रही है, तो लोग सोचते हैं चलो भाई रूरल रीजन को तो सर्व कर ही रही है, अब सरकार शायद इसको कुछ, uh, you know benefit देगी। नहीं नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं होता, ठीक है। एनीवेज नेक्स्ट, सुप्रीम कोर्ट ने क्वैश कर दिया था झारखंड गवर्नमेंट के डिसीजन को, जिसके तहत झारखंड गवर्नमेंट ने बोला था दैट झारखंड में जितने भी सारे लोकल जॉब्स होंगे, मतलब, अ, गवर्नमेंटल जॉब्स होंगे, वो झारखंड के लोगों को ही दिया जाएगा, है ना, लोकल्स को ही दिया जाएगा, hundred percent, uh, you know quotas to the local people. और इसमें सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला, देखो भाई हर एक सिटीजन को इक्वल राइट है, है ना, और हमारे जो फाउंडिंग फादर थे ना कॉन्स्टिट्यूशन के, उन्होंने ऐसा तो बिल्कुल कभी सपना ही नहीं देखा था दैट हाँ आप बिल्कुल ही आप एक्सक्लूजन कर दोगे। अब ऐसा अगर एक्सक्लूजन ही चीज़ें करोगे तो इससे रीजनलिज्म बढ़ेगा, रीजनलिज्म बढ़ेगा तो कहीं ना कहीं, अ, सेसेशनिस्ट टेंडेंसीज जो है इंडिया से बाहर जाने की टेंडेंसीज फ्यूचर में बढ़ सकती है, है ना। तो इसलिए आप ये वाले कानून नहीं ला सकते हो ना। अब आप बोलिएगा सर कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली तो चीज़ें ऐसी होती है। देखो अब इनडायरेक्टली चीज़ें हो या ना हो वो अलग बात है, कानून लाना is different thing, right. अब जैसे नहीं होता है, बिल्कुल होता है, बहुत सारे स्टेट्स में ऐसा पार्शियलिटी होती है दैट हाँ कोई अगर दूसरे स्टेट के लोग अगर उस स्टेट का सिविल सर्विस एग्जाम दे रहे हैं तो उन लोगों को सेलेक्ट नहीं किया जाता है जानबूझकर, सीधा समझ रहे हो बात, या फिर इन जनरल एग्जाम अगर दिया जाता है तो देखो वो जो है ना बैक ऑफ द चैनल किया जाता है, मतलब वो that is not legal per se, but हाँ वो कभी-कभी कर दिया जाता है, ठीक है। इश्यूज अगर देख लीजिएगा तो झारखंड गवर्नमेंट इन 2016 has granted 100% reservations to local of 13 schedule areas in the public jobs. और प्रीवियसली भी शेड्यूल, uh, स्टेट हाई कोर्ट ने इस डिसीजन को बिल्कुल डिस्क्रिमिनेटरी और इम्परमिसिबल बोला था। इसमें कौन-कौन से राइट्स वायलेट होते हैं आपने पढ़ा है ना, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स है ना, फंडामेंटल राइट, डीपीएसपी, ये सब पढ़ा है ना। प्रॉपरली एक बार जाना, आज पॉलिटी का बुक खोलना, देखना क्या-क्या लिखे हुए हैं, आर्टिकल 14, आर्टिकल 16, आर्टिकल 35 कैसे वायलेट हो रहा है। इनफैक्ट एक जो बहुत प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है ना, वो मैं बतलाना चाहता हूँ। दैट देखो, रिजर्वेशन का जो आउटर लिमिट है ना, वो 50% सेट कर दिया गया था, और वो सेट किया गया था under the Indira Sawhney case of 1992। ये एज अ स्टेटमेंट आपको डायरेक्टली आ सकता है, ठीक है। सो इसलिए मेक श्योर that हाँ ये बिल्कुल याद रखिए दैट हाँ outer limit of 50% in reservation in government job ये किस केस के अंडर ऐसा फिक्स किया गया है, ठीक है, याद रहेगा। चलो आगे बढ़ते हैं। Bill, bill banning funding of weapons of mass destruction. पहले तो दोस्तों हम लोग देख लेते हैं वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन होता क्या है। देखो जैसे एटम बॉम्ब, न्यूक्लियर बॉम्ब, वो क्या है ना, एक अगर कहीं पे गिर गया तो पूरा आजू बाजू वाले रीजन को पूरा इनगल्फ करके बर्बाद कर देगा, लोगों को मार देता है, इतना घातक यू नो वेपन्स। इसको कहते हैं वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन। उसका एग्जाम मैंने डेफिनेशन भी दिया गया है। ये ऐसे वेपन्स होते हैं जिसका कैपेसिटी होता है to inflict death and destruction on a massive scale, large scale में। Modern weapons of mass destruction अगर देख लीजिएगा तो they are either nuclear, biological और केमिकल वेपन, ठीक है। केमिकल वेपन्स और बायोलॉजिकल वेपन्स जो है इसको भी वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन के अंडर आता है। नाउ सवाल होता है दैट कौन सा कानून लाया गया है भाई, कौन सा, क्या उसको बैन किया जा रहा है। देखो एक्चुअली अभी से क्या है ना, पहले भी एक कानून था जिस कानून का नाम है weapons of mass destruction and their delivery system prohibition of unlawful act 2005, जिसके तहत बैन किया जाता है manufacture of weapons of mass destruction. But manufacture तो आप बैन कर दे रहे हो, बट सोचो यहाँ के ऐसे कुछ लोग हैं जो क्या एक टेररिस्ट आउटफिट से जुड़े हुए हैं, for example al Qaeda, right. Al Qaeda वालों ने इनसे कैसे भी इनडायरेक्टली कांटेक्ट किया और ये जो है बिटकॉइन के थ्रू उनको पैसे ट्रांसफर कर रहा है, तो ये क्या हुआ, फंडिंग हुआ क्या नहीं, है ना। तो आप इनडायरेक्टली फंड कर रहे हो कहीं ना कहीं। अब इसी फंडिंग को रोका जाएगा थ्रू दिस बिल। ये रिन्यूड बिल किया लाया गया है, the weapons of mass destruction and their delivery system prohibition of unlawful amendment bill 2022, जिसके तहत एम्पावर किया जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट को, और सेंट्रल गवर्नमेंट ऐसे लोगों के प्रॉपर्टीज को फ्रीज कर सकती है, सीज कर सकती है, या फिर एसेट को, फाइनेंशियल एसेट्स को अटैच भी कर सकती है अगर वो इस टाइप के एक्टिविटीज में पाए गए। इस टाइप के एक्टिविटीज मतलब किस टाइप के एक्टिविटीज, मतलब ये फंडिंग करना, ठीक है, वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन का फंड करना। क्योंकि ये जो है ना, देखो इससे एक्चुअली पता है इसीलिए ज़्यादा डर लगता है ना जब इसके एक्टिविटीज़ को, क्योंकि अगर सोचो ये टेररिस्ट के हाथ में पड़ गया ना तो लेकिन बहुत कुछ उल्टा पुल्टा हो सकता है। ठीक है, पाकिस्तान के हाथ में पड़े वो अलग बात है, पाकिस्तान को दुनिया मानती है एज अ कंट्री ना, समझ रहे हो बात। अब अगर पाकिस्तान कल को हमारे ऊपर अटैक करता है तो अपन भी अटैक कर सकते हैं ना उनके ऊपर। बट सोचो पाकिस्तान के में बैठा हुआ एक टेररिस्ट आउटफिट अगर अटैक कर रहा है और पाकिस्तान गवर्नमेंट उसका क्लेम नहीं ले रही है, तब तो फिर हम पाकिस्तान के ऊपर अटैक नहीं कर सकते ना, समझ रहे हो। तो इसीलिए इस टाइप के एक्टिविटीज़ को रोकना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एनीवेज, अब दोस्तों mcqs देखते हैं। कल mcqs जो, जो हमने पूछा था, पहला था ड्रोन रूल्स के बारे में, दो स्टेटमेंट दिए गए थे, आपको बोलना था कौन सा करेक्ट नहीं था। तो पहला वाला का पहला पार्ट देखो, नैनो ड्रोन्स के लिए तो कोई नो टाइप सर्टिफिकेशंस जो है वो नहीं चाहिए था। However model drones and research जो है आ, इसको नीड्स टाइप सर्टिफिकेशन, नहीं नहीं इसको भी नहीं चाहिए था, है ना। तो अगेन पहला वाला स्टेटमेंट गलत है, तो इसलिए one only is wrong answer, क्योंकि दूसरा वाला अगर देख लीजिएगा दैट ग्रीन जोन में चलाने के लिए कोई ड्रोन को उड़ाने के लिए कोई परमिशन नहीं चाहिए, ये बिल्कुल सही है, राइट। तो आपको नॉट करेक्ट पूछा हुआ है, तो इसलिए A will be the correct answer. Next question, revamp distribution sector scheme power sector से रिलेटेड है, B is the correct answer. Military Naseem Al Bahr जो है ये ओमन के साथ किया जाता है, D is the correct answer. तो करेक्ट सीक्वेंस अगर देख लीजिएगा वो है ए बी डी, जिसमें A B D A B D A B D A B D सब नहीं सही दिया, बिल्कुल सही। चलो आज का क्वेश्चन सॉल्व करना। आज का क्वेश्चन सबसे पहला क्वेश्चन है main objective of district mineral foundation. चार ऑप्शंस दिए गए, आप प्रॉपरली पढ़िए और आंसर्स को टिक कीजिए नीचे कमेंट सेक्शन में। Next, with reference to regional rural bank consider the following statement. पहला statement, central government has full 100% ownership in RRBs and there is no requirement for priority sector lending in the RRBs, right? तो आपको बतलाना कौन सा करेक्ट ऑप्शन है, one only, two only, both one and two, neither one and not two. आपको नीचे कमेंट सेक्शन में बिल्कुल लिखना है। Will be waiting for your answer to come up. This was all about the discussion for today's session. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Till then bye bye, take care and thank you guys, thank you for listening to the whole video, thank you very much.